हां जी, नहीं क्लिर हुआ एक्जाम? रह गया? कोई प्रॉब्लम थी? कुछ ऐसा हुआ जो बियांड यूर कंट्रोल था? कोई कमी रह गई? कोई ऐसा इशू जो अब आपको पता है शायद आप ठीक कर सकते थे? या कोई ऐसा इशू जो आपको लगता है आप बिल्कुल ठीक कर सकते हैं क्या आपकी यही सिचुएशन है? इफ येस तन दिस वीडियो बिलोंक्स तू आपको प्रॉब्लम थे? और दिल से दिल वाली बात करने है यहाँच का पॉपचा यहीं अची। I really wanna talk on Heart to Heart today because of late, I met a student who was so good in terms of you know what he was doing at that point in time but unfortunately result didn't came up in his favor and Jo Mene उस दिन सुना it was really heartbreaking. I spoke to him and of course he was the guy who used to be the one very much serious in the class always there in terms of answering the questions always there in terms of responding back what the teacher always needs but जब रिजल बेखा उसने तो रिजल पॉसितिव नहीं आया और रिजल पॉसितिव ना आने से he was really really down at that point in time I met him last week and when I met him I was stunned to see his motivation level in terms of you know where he was he was completely bogged down to an extent that he said that I don't want to do the ACCA, I don't want to do the ACCA, I don't want to do it, I don't want to do it. What is this situation? Have you ever felt it? By any current? By any reason? If yes then you really really need to see this and I can tell you anyone who has done any professional course, forget about ACCA, he would not be the one who would not have faced a burnt like this. सब बच्चों ने कभी न कभी किसी न किसी शेप इन फॉमाट में यह फेज गो थू किया होता है. चाहे वो फेल हुए हो या नहीं भी फेल हुए हो तो कोई और कंसर्न आया गौन की लाइफ में बट कोई नहीं कोई कंसर्न जुरूर आता है. अब आपके पास बेटे दो चोईस हैं. एक तो कि मैं बहुत बहुत बागडन हो जाओ और मैं कोर्स छोड़ने की बात करूँ मुझे नहीं करना सर एक्स वाइजी. दूसरा स्टूडेंट वो है बच्चे जो अपने को संभाले, किसी भी तरह से संभाले, आप में च्योड बच्चे हो, आप बड़े बच्चे हो, अपने आपको संभाल और अपना self-assessment करे. Self-assessment to an extent कि जो गलती हुई है, कि कहां हुई है, कहां पे gap है, क्या issue है? And I can tell you, generally जो बच्चे fail होते हैं, barring of course the issues which are beyond your control, मैं technical issues को आपके beyond मानूंगा, बर जो primarily जो issues बच्चों में देखे गए हैं, जिस वज़ा से बच्चे कभी exam clear नहीं कर पाते हैं, वो चार issue हैं बच्चे, या तो बच्चे मैं अपना पूरा का पूरा syllabus cover नहीं कर सकता, किसी भी तरह से, हो सकता है मुझे time नहीं मिलाओ, हो सकता है मैं उतना अच्छा time नहीं दे पाया हूँ, हो सकता है मैं time दे पाया, बट मैं cover नहीं कर पाया, या कोई भी और कारण हो सकत तो या तो बच्चे आपने सिलेबस पूरा नहीं किया या अबने उसको जरूर ही नहीं समझा या आपको लगे जिन बच्चे जो मुझे लगता है आज की रेक में बहुत प्रॉमिनेंट होता जा रहा है वो ये कि बच्चों ने पास एक्जाम पेपर नहीं देखे होते हैं बच्चे हमने कॉंसेप समझ लिया से लिवसेरिया देख लिया हमने कुछ उसके ओपर प्राक्टिस कर डाले बट हमने पास्ट एक्जाम पेपर हमने समझा ही नहीं कि जो एक्जामिनर है वो हमसे क्या expect करता है हमें किस तरह का कोश्चन देता है हमें कैसे चाहता है कि हम पड़े और उसको आंसर करें ये बहुत prominent और बहुत common mistake है जो बच्चों में आती जा रही है and चोथा जो I think is something which is very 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 common in any and every professional nowadays who is working somewhere is कि हम mock exam में नहीं देना चाहते हैं हम अपने आपको exam से पहले exam condition में डालना ही नहीं चाहते हैं हम देखना ही नहीं चाहते हैं कि वो जो मुझे exam देना है वो कैसा नजराएगा और खास तोर पे क्योंकि अप computer based exam है तो it is all the more warranted कि आप computer based exam को देखो कि शुरू कैसे होता है उसकी functionalities क्या होती है उसकी functionalities से मैं काम कैसे करूंगा जब मैं महां लिखूंगा तो मुझे किन किन चीजों का ध्यान देना है and so on and so forth ये चारो गलतियां सामने आती हैं अगर आप generally बच्चों को देखो कि ये सारे issues क ये वजा से बच्चे पास नहीं हो पाते हैं अब एक तो कारण हुआ है बच्चे सर मैंने करना ही नहीं है मुझे सोचना ही नहीं है मेरे को देखना ही नहीं है दूसरा कारण हुआ है बच्चे कि आप अपने हिम्मत जुटाओ दुबारा से भांदो अपनी हिम्मत को अगर उन पर मैं काम करता हूं तो क्या यह दिक्त मुझे दुबारा आती है क्या यह दिक्त मेरे साथ दुबारा रिपीट होती है एक कारण तो यह है बच्छे कि आप बिल्कुल और बिल्कुल अपने आपको आज की डेट में इस चीज़ को लेके प्रिपेर हो जाओ कि भई जो हो गया वो हो गया अब मैं उसकी तरफ देखके रोके बैठके कुछ भी पाने वाला नहीं हूं मुझे आब अब अपनी बिल्क को दुबारा से टाइट करना है दुबारा से अपनी एक सेल्फ असेस्पिंट करके अपनी मिस्टेक्स को खवर अप करना है और बिंदास त जाओ बैठ जाओ डी मोटिवेट हो जाओ फिल्चेंज कर लो कुछ और कर लो या तो यह सोच लो या गेम में वापिस आओ बकल अप यो बिल्ट कम अप अगैं सी वाट यह दान रॉंग वरक उन थिंग्स अच्छ यू रियली नीटी इंप्रूव आन फोड़ोफाई एक् अगर आप भी करते हैं तो शायद आप तक भी वो सफलता जरूर पहुंचेगी मुझे बहुत जुरूरी लगा इस वीडियो का बनाना विकॉज जब मैं उससे मिला इस रेली डाउन इन फाक उसको देखना की बाद आई वस फिलिग वेरी दिमोटिवेटेट आप तो यह रेली बीज़ेगा और जरूर बज़ेगा आपको सिर्फ अपनी हिम्मत बारा जुटानी है अपनी जो गलतियां करही है उनके ओपर काम करना है और फोड क्याना है बात समझ में आती है बिलकुल आती है सर्थ hmm seems you are liking the video if yes then why don't you subscribe to our channel fan fan global to keep getting all these videos and the updates do press the like button my friend it really motivates us and share it with all your friends I would I would really end up over here I would again say towards the end बच्चे ये time बिलकुल और बिलकुल हारने कर नहीं है अपनी हिम्मत जुटाओ दुबारा सागे बड़ो I'm sure success will be yours अगर आप में से किसी बच्चे को ऐसा कोई और reason भी लगा जो मैने कवर नहीं किया आप प्लीस comment box में मुझे लिखो I would certainly pick it up and of course share it in the next video and of course students will be seeing this video can also read those issues can also read those concerns there would be some concerns that would be beyond your control if you'll write them and of course share it with me I'll try giving you as much as possible the solution for it तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बेस्ट अफ लाक दिस पंकरज दिंगरा साइनिंग ओफ